साथियों, विपश के लोग जिस गलती को बार-बार दोहरा रहे हैं, वो है देश के सामान्य मानवी की समझदारी को वे लोग अंडरेस्टिमेट करते हैं। लेकिन देश की जनता सब कुछ खुली आखों से देख भी रही है, और समझ भी रही है। किस तरह छोटे-छोटे स्वार्थ के लिए मुल्यों और सिद्धान्तों से समझोता किया जा रहा है। लोग देख रहे हैं कि केरल में लेप्ट और कॉंग्रेस एक दूसरे की खुन के प्यासे हैं लेकिन बैंगलूरू में दोनों पार्टियों के नेता हाथ में हाथ डालकर मुश्करा रहे हैं। लोग देख रहे हैं कि बंगल में लेप्ट और कॉंग्रेस के नेता उपर उनके कारकरता उपर टीमसी हमले कर रही हैं। लेकिन इनके नेता टीमसी के खिजाब कुछ भी बोलने से बच रहे हैं। इसलिए देश के लोग कह रहे हैं कि गल्बहियां मिशन नहीं हैं, मजबुरियां हैं। इनकी सच्चाएं आपको दूसरे राज्यों में भी दिखाई देगी। नेस्टलाल कॉंफरेंस के नेता और पीडिपी के नेता एक दूसरे को कैसी कैसी गालिया देते हैं। आरजेडियों और जेडियों के लोग कैसे कैसे सब दोसरे एक दूसरे को नवातते थे। देश की जनता ने ये सब करीब से देखा है और देख रही है। इसलिए इनकी नुरा कुस्ती हो या मजबूरी की दोस्ती इसकी हकीकत एक सो चालीस करोड देशवाच्यों के सामने आ चुकी है। साथियों अपने राजनितिक स्वार्त के लिए ये लोग पास-पास तो आ सकते हैं लेकिन साथ नहीं आ सकते। इन्हें अपने कारकरताओं के भी परवा नहीं हैं। ये अपने कारकरताओं से उम्मीद करते हैं कि जीवन पर जिसका विरोध किया उसका अचानक सतकार करने लगे। अब ऐसे मैं इन दलों का कारकरता खुद ब्रमीद है कि करे तो क्या करे। मैं तो आज ये भी कहूंगा कि जो लोग आज मोदी को कोशने के लिए इतना समय लगा रहे हैं। अच्छा होता वह देश के लिए सोचने में गरीब के लिए सोचने में अपना समय लगाते। हैं कि हम उनके लिए सब्सक्राशना भी कर सकतें हैं। झाल झाल झाल